साल 2020 में एक के बाद एक कई तरह के मुसीबते लोगों के सामने आती जारी है कोरोना महामारे ने लोगों की जिंदगी में वो भूचा ला दिया जिसकी किसी ने भी कलपना नहीं की थी इस बीच अंतरिक्ष में भी कई तरह के घटनाये देखने को मिल रही है यह साल लोगों के लिए कई तरह से शौक लेकर आया तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ की नासा ने एक शौकिंग घटना सबको बताई है जो की 2020 के अंत में होने वाला है तो उस घटना को पुरा जनने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखे तो जलिए शुरू करते हैं नासा के मताबिक इस साल अक्टूबर के महीने से आसमान में लोगों को चांद के अलावा एक मिनी मून भी नजर आएगा इसे लोग आसमान में अगले साल मही तक देख पाएंगे ये मिनी मून तेजी से पृत्वी की ग्राविटी की ओर आ रहा है और अब अगले कई महीने यही फस कर रहेगा इस कारण लोगों को आसमान में दो चांद नजर आएंगे नासा के जेपी अन ने बताया की पृत्वी की तरह एस्टरोइट ट्वेंटी एस्टो तेजी से आ रहा है यह इस साल अक्टूवर से अगले साल के मई मैने तक आसमान के लिए मिनी मून बनेगा आला की इसे लेकर एस्ट्रो लॉजर्स में थोड़ा मद्वेथ है कुछ एक्सपर्ट का कहना है की यह कोई एस्टरोइट नहीं है बलकि यह इनसान का पनाया कोई सेटलाइट का मलवा है नासा के एक साइंटिस्ट के मुताबिक जिस टुकडे को लोग एस्टरोइट बता रहे है वो असल में 1966 में रॉंच हुए एक रॉकेट का हिस्टा है टॉनी डन जो की एक एस्टरोजर है ने डेली मेल को बताया की इस मलवे की डेंसिटी कावी ज्यादा है इसके पृतिवी तक आने में सोलार रेडियेशन प्रेशर कावी आहम यगदान है अब तक के इतिहास के मुताबिक पृतिवी पर दो मिनी मून रिकॉर्ड किये गए है एक जहां इस साल फेवरारी 2020 में था जबकि दूसरा 2006 में ये दोनों ही एस्टरॉइट थे लेकिन इस बार वाले मिनी मून को स्पेस चंग भी कहा जा रहा है अभी तक के जानकारी के मुताबिक ये 12 से 46 फिट लंबी है एक्सपर्ट के मुताबिक एस्टरॉइट 2020 की वेलोसिटी ओपोलो एस्टरॉइट से काफी कम है फेवरुरॉरी में ही नासा ने इसे डिटेट कर लिया था अब ये तेजी से प्रित्वी की तरफ बढ़ रही है और अगले माईने यानि की ऑक्टूबर से लेकर माई 2021 तक आसमान में लोगों को दिखाई देगी तो ये थी नासा की दीगुई जानकारी तो आज के लिए बस इतना ही अगर आप स्पेस लवर हो तो एक लाइक तो बनता है और आपको क्या लगता है कि ये मुनी मून एक एस्टरोड है या किसी रॉकेट का मलवा है ये हम कमेंट करके ज़रूर बताए और ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियोस पाने के लिए मेरे चैनल स्टोरीज और मिस्टरीज को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे मेरी हर वीडियोस की येटेस्ट अब्देक्ट आप तक समय पर पहुचे एंड थैंक यू फॉर वाचिंग